हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि India में जो फायरमैन होता है, fire डिपार्टमेंट में जो एक रैंक होती है, उसकी इन हैंड सैलरी कितनी मिलती है। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो फायरमैन होता है वो fire डिपार्टमेंट का सबसे नीचे वाला रैंक होता है, यानी कि जो स्टार्टिंग रैंक होती है वो होती है फायरमैन। उसके ऊपर आता है लीडिंग फायरमैन, फिर आता है स्टेशन ऑफिसर, फिर असिस्टेंट Fire Officer, उसके बाद assistant divisional officer, divisional officer, deputy chief fire officer, chief fire officer और फिर डायरेक्टर। तो जो रिक्रूटमेंट होता है वो दो लेवल पे होता है, या तो आप फायरमैन की पोस्ट पर ज्वाइन कर सकते हैं या असिस्टेंट Fire Officer की पोस्ट पर ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैं आपको यहाँ ये बात बताना चाहता हूँ कि जो fire डिपार्टमेंट होता है वो स्टेट गवर्नमेंट के अंदर आता है, इसीलिए इनकी सैलरी हर स्टेट में थोड़ी-थोड़ी अलग हो सकती है, क्योंकि हर स्टेट की जो अलाउंसेस हैं या जो उनका सैलरी का स्ट्रक्चर है वो थोड़ा बहुत अलग है। लेकिन बेसिकली जो ये फायरमैन होते हैं वो लेवल फोर जो था, जो सेंट्रल गवर्नमेंट का था, उनकी, उनकी सैलरी के इक्वल इनका सैलरी का जो स्ट्रक्चर है वो है। इसमें जो स्टार्टिंग इनका बेसिक सैलरी है वो होती है उन्नीस हज़ार दो सौ रुपये और इसके ऊपर इस टाइम पर अट्ठाईस परसेंट डी ए मिलता है जो कि करीब पाँच हज़ार तीन सौ रुपये के आसपास है। और इस पर उनको जो एच आर ए है, अगर आपको घर नहीं मिलता है तो आपको एच आर ए मिलता है। तो एच आर ए भी किस सिटी में आपकी पोस्टिंग है उस पर डिपेंड करता है, बट नॉर्मली वो तीन हज़ार रुपये के आसपास होता है। इसके अलावा जो इसमें से सैलरी काट ली जाती है वो होती है, एक है एन पी एस यानी कि नेशनल पेंशन स्कीम, तो उसमें टेन परसेंट बेसिक सैलरी का काट के जमा होता है तो वो कट जाता है। दूसरा जो है वो है इंश्योरेंस का अमाउंट। तो दोस्तों, इसमें इंश्योरेंस का अमाउंट बाकी जो होती है सर्विस उनमें कम होता है, अलग-अलग सर्विस का सभी का अलग-अलग इंश्योरेंस अमाउंट काटा जाता है। फायरमैन सर्विस में ये करीब बारह सौ रुपये के आसपास है। लेकिन ये सारा अमाउंट अगर जब आप, आपकी सर्विस कंप्लीट हो जाती है, आप नौकरी छोड़ रहे होते हैं, यानी कि जब आप रिटायर हो रहे होते हैं उस टाइम पर आपको वापस मिल जाता है। इसके अलावा जो टैक्स है वो माइनस हो जाता है। तो जो इन हैंड सैलरी होती है एक फायरमैन की वो करीब पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास बनती है अगर आप एच आर ए भी ले रहे हैं तो, नहीं तो वो बाईस से तेईस हज़ार रुपये के आसपास बनती है। यह सैलरी थोड़ी बहुत ऊपर नीचे हो सकती है अलग-अलग स्टेट में, लेकिन रफली यही अमाउंट आपको इन हैंड मिलेगा जब आप फायरमैन ज्वाइन करते हैं तो। इसके अलावा मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि फायरमैन में ज्वाइन करने के लिए नॉर्मली जो एक रिक्वायरमेंट होती है वो होती है कि आपके पास या तो डिप्लोमा हो, तो ये जो डिप्लोमा है वो एक साल का भी होता है, और एक, एक होता है सर्टिफिकेट कोर्स जो छः महीने का होता है। तो कई स्टेट्स में सिर्फ सर्टिफिकेट कोर्स मांगते हैं, यानी कि सिर्फ छः महीने का अगर आपने कोर्स किया है तो आप फायरमैन की पोस्ट पर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। कुछ जो स्टेट है वहाँ पर डिप्लोमा मांगते हैं, तो वहाँ पर जो एक साल वाला कोर्स है वो अगर आपने किया तो आपके लिए जॉब मिलना बहुत ही आसान हो जाएगा। तो दोस्तों, ये थी फायरमैन की India में सैलरी को लेकर बेसिक जानकारी। Thank you.